सुखराम विश्नोई जालोर दौरे पर रहे। उन्होंने Corona की रोकथाम के प्रयासों के लिए विधायक कोष से तेरह लाख रुपए मंजूर किए। साथ ही पुलिस प्रशासन के अधिकारियों के साथ पैदल घूमकर शहर का जायजा लिया और इस दौरान उन्होंने लोगों से Corona से बचने के लिए घरों में ही रहने की अपील भी की। और इस बीच MantriSukhramVishnoi से बात की हमारे सहयोगी Lunaram Darji ने।
देश और प्रदेश में Corona का खौफ है, प्रदेश में सरकार गंभीर है, पूरी तरह प्रभावी मॉनिटरिंग हो रही है। जालोर में भी राज्य MantriSukhramVishnoi लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं। आज शहर में निकले, जायजा लिया है और जिस तरीके से देश में Corona के चलते जो Lockdown हुआ है उससे आर्थिक स्थिति में भी बड़ा परिवर्तन, बड़ा परिवर्तन देखने को मिला है। और इसके साथ ही जिस तरीके से केंद्र सरकार ने जो राहत पैकेज की घोषणा की है, ई एम ई एम आई और अन्य जो बड़े-बड़े जिस तरीके से घोषणा की गई उससे कितना फर्क पड़ेगा, मेरे साथ खास बातचीत करने के लिए राज्य MantriSukhramVishnoi मौजूद है। मंत्री जी, जिस तरीके से Corona के चलते Lockdown है, आज आपने जायजा लिया, आर्थिक स्थिति की बात करें, जिस तरीके से जो केंद्र सरकार ने घोषणाएं की है, कितना फर्क पड़ेगा इससे, कितना फायदा मिलेगा?
आज मैं शहर के अंदर मैं प्रशासनिक अधिकारी साथ घुमा, लोगों ने दुकानें बंद कर रखी है, केवल मात्र दवाई, सब्जी और किराने की दुकान खुली है। लोगों में बड़ी जागरूकता आई है। व्यवस्थित तरीके से जहाँ भी खरीदारी करने जाते हैं, पाँच फुट की दूरी पे गोल घेरा बना रखे, वहाँ खड़ा होकर के सामान लेते हैं।
केंद्र सरकार ने जो राहत पैकेज की घोषणा की है, ई एम आई लेकर घोषणा की है, अन्य भी बहुत सारी घोषणाएं हुई है, कितना फर्क पड़ेगा इससे Lockdown में बड़ा असर देखने को मिल रहा है?
देखो, लोगों का मनोबल बढ़ेगा और आज के हालात में घोषणा की जरूरत है। सभी के खाते में पैसे आएंगे और दो दो महीने की राशन की व्यवस्था की है। लोगों के मन में एक भय है, घोषणा होने से भय दूर हुआ है। ये महसूस कर रहे हैं कि RajasthanSarkar और भारत सरकार हमारे साथ में है।
जिस तरीके से आपकी ओर से भी 19 लाख का बजट दिया गया है ये सामग्री खरीदने के लिए, Corona से लड़ाई लड़ने के लिए, और प्रदेश सरकार भी लगातार गंभीर है, मॉनिटरिंग हो रही है।
प्रदेश सरकार ने भी सभी पीसीसीसी पे फंड दिया है और यहाँ हमारे दो तीन जगह जो कॉलेज है, स्कूल है, उनको चिन्हित किया है। अगर जरूरत पड़े तो ये हॉस्पिटल के रूप में काम आए।
तो जिस तरीके से प्रदेश सरकार पूरी तरह गंभीर है, राज्य MantriSukhramVishnoi लगातार मॉनिटरिंग कर रहे हैं और Corona के खौफ के चलते लगातार Lockdown है, बाजार बंद है, व्यापारी घर में है और राज्य MantriSukhramVishnoi आज खुद बाजार में निकले, जायजा लिया और सभी व्यापारियों और सभी लोगों से घरों में रहने की अपील की है। कैमरामैन दलपत के साथ लूणाराम, FirstindiaNews, Jalore.
वहीं बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष।